Hey guys welcome back once again to another video. मेरा नाम है दीपांशु और मैं स्टडी वीज़ाज और वर्क वीज़ा से रिलेटेड वीडियोस बनाता हूँ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम पहले ही कैसे पता कर सकते हैं कि हमारा Visa Accepted हुआ है या रिजेक्ट। तो यही इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो make sure to watch this video till the end and अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पर भी मैं डेली अपडेट्स देता रहता हूँ। तो दोस्तों, जब हम वीज़ा अप्लाई करते हैं तो उसे उसके लिए हमें रिजल्ट्स के लिए बहुत वेट करना पड़ता है। जनरली वीएफएस ग्लोबल कॉन्सुलेट्स या एम्बेसीज कहती है कि 15 वर्किंग डेज में हम आपका रिजल्ट्स डिक्लेयर कर देंगे, बट समटाइम्स टाइम ज़्यादा लग जाता है। जैसे कि अभी हम पेंडेमिक में देखा जाए तो कई स्टूडेंट्स के जो रिजल्ट्स है वो 60 डेज़ से पेंडिंग है और कई स्टूडेंट्स के 3 वर्किंग डेज़ में आ जाते हैं। तो अनसर्टन रहता है दोस्तों कि आपका रिजल्ट कब आने वाला है। तो उस केस में हम कैसे पता कर सकते हैं कि आपका Visa Accepted हुआ है या रिजेक्ट। दोस्तों एक और ऑप्शन ये रहता है कि देखिए कई बार क्या होता है, जब हम वीएफएस में जाते हैं तो वहाँ पर हमारे पास ऑप्शन रहता है कि हम हमारा वीज़ा कोरियर करवा लें हमारे एड्रेस पर ही, और दूसरा ऑप्शन रहता है कि हम वीएफएस सेंटर से ही काउंटर कलेक्शन कर लें। अब ऐसा होता है जनरली कि अगर आपका जो है कोरियर आ जाता है तो उस केस में कहते हैं कि आपके वीज़ा के एक्सेप्टेंस के चांसेस काफ़ी हद तक बढ़ जाते हैं। और जब हमें वीज़ा काउंटर कलेक्शन के लिए बोला जाता है वीएफएस से, तो उस केस में जो है रिजेक्शन के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। But still I would say कि जब तक आप एंड में अपने पासपोर्ट के अंदर वीज़ा के स्टिकर ना देख लो तब तक आप बिलीव ना कीजिएगा कि रिजल्ट क्या हो सकता है। एंड दोस्तों, जब हम Italy student visa अप्लाई करते हैं तो उसके लिए हमें पहले यूनिवर्सिटाली पोर्टल पर प्री इनरोलमेंट करना पड़ता है। उसके लिए हमें उस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ते हैं, देन वो डॉक्यूमेंट्स फॉरवर्ड होते हैं एम्बेसी को और यूनिवर्सिटी को, एंड देन उसके बाद अप्रूवल आता है। जैसे ही अप्रूवल आता है उसके बाद ही हम वीज़ा अप्लाई कर पाते हैं। वीज़ा एप्लीकेशन हमने कर दी, अब वो आपका जो वीज़ा है वो प्रोसेस में, और उस टाइम पर आपको जानना है कि हमारा रिजल्ट क्या आया है, एक्सेप्टेंस है या रिजेक्शन, तो वही जानते हैं। तो दोस्तों जब आप यूनिवर्सिटाली पर रजिस्ट्रेशन करते हैं तो वहाँ पर आपको क्रेडेंशियल्स मिलते हैं, उन क्रेडेंशियल्स के थ्रू आपको लॉगिन करना पड़ता है और डेली आप चेक कर सकते हो। जब आपका वीज़ा अप्लाई हो जाता है उसके बाद आप लाइक टेन टू फिफ्टीन डेज में चेक, फिफ्टीन डेज के बाद आप चेक कर सकते हो, तो वहाँ से आपको पता चल सकता है। बट ये पता तभी चलेगा जब आपका वीज़ा प्रोसेस्ड हो चुका हो, then only you will be able to know कि आपका Visa Accepted हुआ है या रिजेक्ट। तो इधर आपका अगर कोरियर भी हो रहा है तो आप पहले ही चेक कर सकते हैं, काउंटर कलेक्शन भी दे दिया है आपको तो आप पहले ही चेक कर सकते हैं कि आपका Visa Accepted हुआ है या रिजेक्ट। तो this is the way through which you can know prior कि आपका Visa Accepted हुआ है या रिजेक्ट। तो चलिए एक बार पिक्चर से आपको मैं बताता हूँ। सो दोस्तों, आपको जो पिक्चर दिख रहा होगा स्क्रीन पर, ये मेरे एक स्टूडेंट का यूनिवर्सिटाली पोर्टल का लॉगिन करके मैंने आपको दिखा रहा हूँ। इसमें इस स्टूडेंट का वीज़ा जो है एक्सेप्ट हुआ है, इसलिए देखिए लिखा आ रहा है long term visa issue, issue कर दिया गया है। और अब जो ये स्क्रीनशॉट आपको दिख रहा है ये दूसरे स्टूडेंट का है और इसमें आपको दिख रहा है कि आपका लॉन्ग टर्म वीज़ा जो है डिनाई कर दिया गया है। तो ये रीज़न है, यहाँ से हमें पता चल जाता है कि हमारा जो वीज़ा है वो एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट। और जब हमें ना इशू लिखा जाए या ना डिनाइड लिखा जाए तो हम, और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इतना मेंशन किया जाए कि फॉरवर्ड किया गया है, तो उस केस में आप देख सकते हैं कि अभी रिजल्ट नहीं आया है, तो आप वेट करिए और चेक करते रहे आप यूनिवर्सिटी पोर्टल पर। तो यही शॉर्ट वीडियो आपको बताना था कि आप कैसे चेक कर सकते हैं प्रायर आपके वीज़ा एप्लीकेशन में। बस एक बात का ध्यान रखिएगा, ये रिजल्ट तभी शो होगा यूनिवर्सिटी पोर्टल पर जब तक आपका वीज़ा प्रोसेस हो चुका हो, उसके बाद ही। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। आई होप कि ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा, तो मेक श्योर कि आप लाइक करें इस वीडियो को और सब्सक्राइब भी करें। तो मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care दोस्तों।